आप जात से पंडित हैं।
पंडित से क्या पैसे का लाभ नहीं मिल रहा है।
हम इलाहाबाद की बारह की बारह सीट भारतीय जनता पार्टी प्रचंड वोट से जीतेगी।
सरकार किसकी बन सकती है?
सरकार सपा की बन सकती है।
सपा की बन सकती है।
सपा तीस से चालीस सीट पाएगी मेरे हिसाब से।
उत्तर प्रदेश में
हमारे राज्य में तो एकदम भ्रष्ट सरकार हो गई है।
भाजपा और सपा की दोनों की लड़ाई है।
उत्तर प्रदेश में योगी की सरकार पूर्ण बहुमत में आ रही है, प्रचंड बहुमत में आ रही है और देश में मोदी जी, प्रदेश में योगी।
तो दोस्तों हमारे साथ एक पंडित जी जुड़ गए हैं, हम आपको बताना चाहते हैं कि क्या किसका सरकार बनने वाला है।
निमंत्रण दिया।
अब ये हमारे पंडित जी बताएंगे। पंडित जी बताइए।
क्यों क्यों नेता बका आपो कहे,
देखिए ऐसा है,
प्रमुख का पिताजी
भाजपा और सपा की दोनों की लड़ाई है और संभवतः अभी उम्मीद जताई जा रही है, जो विश्लेषण एनालिसिस हुआ है पांच चरणों के एनालिसिस में बीजेपी को लगता है कि बन सकती है सरकार, लेकिन पूर्वांचल के जो एनालिसिस करने से ये मालूम पड़ता है कि लड़ाई दोनों की बहुत तगड़ी है।
लेकिन
तगड़ी लड़ाई है।
हो सकता है सपा की सरकार बन जाए।
अच्छा, ये क्या कहना चाहते हैं कि सरकार किसकी बन सकती है?
सरकार सपा की बन सकती है जी।
सपा की बन सकती है। तो दोस्तों लोग कह रहे हैं कि ब्राह्मण जो है बीजेपी समर्थक है, लेकिन यहाँ हम भी सर्वे कर रहे हैं, कई गांव में हम गए, कई लोगों से मिले, यहाँ के ब्राह्मण ये कह रहे हैं कि सपा की सरकार बन सकती है। एक पंडित जी और मिले मुझसे, विकास जी। तो विकास जी आपके बगल में बैठ जाते हैं हम। ये बताइए क्या लगता है जो आपके गुरु जी हैं, इनसे आप सहमत हैं?
सपा की सरकार बन गई।
हाँ शुभम,
नहीं नहीं, बिल्कुल सहमत नहीं है। उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में योगी की सरकार पूर्ण बहुमत में आ रही है, प्रचंड बहुमत में आ रही है और देश में मोदी जी, प्रदेश में योगी जी।
हम धनुपुर में बताओ, सपा की बन रही है,
सपा तीस से चालीस सीट पाएगी मेरे हिसाब से।
अच्छा, पंडित जी फोन पे किसी से बात कर रहे हैं, कर रहे हैं सपा की। देखिए यहाँ कोई पार्टी के संबंध में कोई नहीं है, ना किसी कोई पार्टी का समर्थक है। दोनों ब्राह्मण हैं, दोनों पंडित हैं, एक पंडित वहां भी बैठे हैं, अभी उनसे भी बात करते हैं, अब ये भी बताएंगे।
हम इलाहा हम हम इलाहाबाद से बारह की बारह सीट जीत रहे हैं, क्लीन स्वीप कर रहे हैं सपा को।
अच्छा, कौन सपा जीत रहा है बीजेपी?
नहीं, बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी बारह की बारह सीट जीत रही है।
अच्छा, आप बताइए क्या पंडित जी क्या कह रहे हैं, कौन जीत रहा है? एक बार फिर से बता दीजिए, फिर हम चलें अगले आदमी के पास।
देखिए ऐसा है कि इलाहाबाद की 12 सीटों में, प्रयागराज की जो 12 सीट है, 12 सीट में 8 सीट बीजेपी के हाथ में लग रही है।
बोलिए हंडा हंडिया से सपा
लेकिन सबसे बड़ी रोचक कहानी यह है कि जो सिद्धार्थनाथ सिंह की जो लड़ाई थी, जो कैबिनेट मंत्री थे वर्तमान में स्वास्थ्य विभाग के, वो हार रहे हैं, उनकी स्थिति बड़ी नाजुक बताई जा रही है।
वो हार रहे हैं और उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद
और उप मुख्यमंत्री और हमारे कौशाम्बी में जो सिराथू बेल्ट है, सिराथू विधानसभा है, वहाँ केशव प्रसाद मौर्य की स्थिति गड़बड़ चल रही है। ठीक है, और इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि सपा की सरकार
सपा की सरकार बन सकती है।
अच्छा, हमारे साथ एक बुजुर्ग बैठे हैं, लेटे हैं खैर, तो उनसे बात करना।
बन सकती है।
ये बताइए क्या माहौल चल रहा है आपके राज्य में, उत्तर प्रदेश में?
अरे हमारे राज्य में तो एकदम भ्रष्ट सरकार हो गई है।
कौन सरकार भ्रष्ट है, सपा की बीजेपी?
सब सब अब सपा आ जाएगी, यही तो हमारी सरकार है, सपा है।
अच्छा, आपकी सरकार सपा है। आप, आप जात से पंडित हैं।
पंडित से क्या होता है,
नहीं, लोग कह रहे हैं कि जो जितने भी पंडित हैं सब बीजेपी के समर्थक हैं।
ऐसा नहीं है।
हमको तो एक पैसे का लाभ नहीं मिल रहा है।
आपने किसको वोट दिया?
किसको? वोट तो मैं दिया बीजेपी को, वोट तो दिया, लेकिन ये हारेगी।
वोट किसको दिया? अच्छा, बीजेपी का आपने वोट दिया। बताइए दोस्तों, ये बीजेपी को वोट दिए हैं, लेकिन अब बात कर रहे हैं कि सपा जीतेगी। आइए पंडित जी कुछ कहना चाहते हैं, बताइए आप।
देखिए, केशव प्रसाद मौर्य के बारे में जो मतलब अफवाहें फैलाई जा रही हैं, केशव प्रसाद प्रचंड बहुमत से जीतेंगे, योगी जी प्रचंड बहुमत से जीतेंगे।
जी।
हम इलाहाबाद की बारह की बारह सीट भारतीय जनता पार्टी प्रचंड वोट से जीतेगी। प्रतापपुर से मतलब प्रतापपुर जो जो माननीय राकेश त्रिपाठी जी हैं वो पचास से साठ हजार वोट से जीत रहे हैं।
अच्छा,
प्रशांत सिंह जो मतलब कि यहाँ से हैं, भोजन भरी थाली था, निषाद पार्टी से जो लड़े थे, हाँ, जो भारतीय जनता पार्टी और अलायंस है तीनों की, अपना दल और इनका, ये भी मतलब तीस से चालीस हजार वोट से जीत रहे हैं।
हंडिया विधानसभा से जीत रहे हैं। तो आपका कहना है कि बीजेपी प्रचंड बहुमत से आ रही है।
बीजेपी पूर्ण प्रचंड बहुमत से, योगी जी प्रचंड बहुमत से सरकार बना रहे हैं। और अब आने वाले मतलब कि जो सरकार बनने के बाद वो जो बुलडोजर बाबा हैं, योगी जी हैं, ये आप समझ लीजिए मतलब जितने भी मतलब यहाँ माफिया, आतंकवादी माफिया जितने लोग हैं, भूफिया भूफिया मतलब को करने वाले, कब्जा करने वाले, सब मतलब समझ लीजिए जेल के खावा खाएंगे।
जी। अच्छा, विजय मिश्र भदोही ज्ञानपुर से, उनका मैंने
देखिए विजय मिश्रा की बात वहाँ पे अलग है, वहाँ मोदी और योगी की लहर नहीं है। विजय मिश्रा जी अपने आप में मोदी हैं, अपने आप में योगी हैं। वहाँ पे न मोदी की लहर काम आएगी न योगी की। Vijay Mishra all the best.
All the best. तो दोस्तों आप लोग देख चुके होंगे जो ब्राह्मण लॉबी है ये किसी एक पार्टी में नहीं है दोस्तों, ये हर पार्टी में जुड़े हुए हैं और ये लोग
Vijay Mishra जिंदाबाद, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, विजय मिश्रा जिंदाबाद।
देखिए दोस्तों, तो आप लोग मेरे इस वीडियो के माध्यम से जान गए होंगे कि उत्तर प्रदेश की जनता क्या चाह रही है। उत्तर प्रदेश की जनता जो ब्राह्मण लॉबी है वो हर जगह बटी हुई है। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।